नमस्कार, आप देख रहे हैं इकॉनमी का हिसाब किताब और मैं हूँ anindyo चक्रवर्ती। आज का ये एपिसोड थोड़ा अलग है। आज मैं इकॉनमी यानी अर्थव्यवस्था की बात नहीं करके बात करूंगा कि किस तरह हम यानी आप और मैं इकॉनमी को डूबने से बचा सकते हैं। ये बात है Coronavirus की, जो कि दुनिया की पूरी अर्थव्यवस्था को ठप कर सकती है। भारत में भी कारोबार पर इसका असर पड़ रहा है, जब से ज़्यादा शेयर बाजार पे हमें दिख रहा है क्या असर हुआ है। वैसे ही हमारे देश की इकॉनमी का हाल बहुत ही ख़राब है और अगर हम सब मिलकर इस virus को फैलने से न रोके तो देश की आर्थिक स्थिति और भी ख़राब हो जाएगी। इसलिए आज के इस एपिसोड में मैं बात करूंगा कि आखिर ये Coronavirus है क्या और इससे कैसे बचा जा सकता है। virus के बारे में तो सुना ही होगा आपने। नहीं नहीं, वो थ्री इडियट्स वाला virus की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं उस कीटाणु की बात कर रहा हूँ जो हमारे अंदर घुसकर बीमारी फैलाती है। मतलब काम चलाने के लिए आप सोच लीजिए कि virus एक किस्म का बहुत ही छोटा कीड़ा है। आ, मतलब इतना छोटा कि आप चश्मा लगा कर भी उसे देख नहीं पाएंगे। virus को देखने के लिए एक स्पेशल टाइप के यंत्र की ज़रूरत होती है जिसे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप कहा जाता है। virus हमारे मुंह, नाक या आंख से हमारे शरीर के अंदर घुस जाता है, लेकिन जब तक virus किसी जीवित चीज़ के अंदर नहीं घुसेगा वो अपने तरह किसी और virus को पैदा नहीं कर सकता है। इसलिए virus किसी दूसरे प्राणी के अंदर जाकर ही अपने तरह के और virus तैयार कर सकता है। खैर, मैं यहाँ साइंस की क्लास नहीं ले रहा हूँ, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप समझें कि किसी भी virus को रोकने के लिए ज़रूरी है कि वो आपके शरीर में घुस ना पाए। हाँ, आपके शरीर के बाहर भी virus जिंदा रह सकता है। जैसे हर साल सर्दी जुकाम देने वाले जो virus होते हैं वो लगभग दो दिन तक किसी भी सतह पर जिंदा रह सकते हैं। मतलब जैसे कुर्सी, मेज़, कपड़े, दरवाज़ा, इन सब चीज़ों पर। 48 घंटे बाद अगर किसी प्राणी के शरीर के अंदर न घुस पाए तो ज़्यादातर नॉर्मल virus मर जाते हैं। खैर, पहले के जो Coronavirus के बारे में हम जानते हैं वो कुछ नौ दिनों तक भी जिंदा रहते हैं। सवाल यह है कि virus दरवाजे के हैंडल, टेबल, कुर्सी वगैरह पर पहुंचते कैसे? खांसी, छींक और थूक से। जैसे कि अगर आपके अंदर virus आ गया है और आपको जुकाम हो रखी है, जब आप खांसते हैं या छींकते हैं तो आपके बलगम के छोटे-छोटे बूंदे आपके सामने छः फुट तक जाकर छिड़कते हैं और उसके बाद वो नीचे गिरते हैं। और जब वो नीचे गिरते हैं, इन, याद रखिएगा कि इन बलगम के बूंदों के अंदर virus होता है और वो अगर किसी और पर सीधा जाकर गिरे तो ये virus उनके शरीर में भी जा सकता है। अगर बलगम के बूंदे किसी सतह पर गिरे और उसके बाद कोई और उस सतह को छूकर फिर अपने नाक या मुंह या आंखों को उसी हाथ से छू ले तो भी virus उनके शरीर के अंदर जा सकता है। इसलिए कोई भी virus, सिर्फ Coronavirus नहीं, कोई भी virus को फैलने से रोकना है तो ये चार चीज़ें करने होंगे। पहला, अगर आपको लगे कि आपके आसपास कोई बीमार है तो उनसे कम से कम छः फीट की दूरी रखनी चाहिए। दूसरा, किसी भी सतह को छूने के बाद अपना हाथ धोएं। और ये सिर्फ ऐसा वाला नहीं कि साबुन भी नहीं लिया, ठीक से हाथ मला भी नहीं और हो गया, जी नहीं, कम से कम 20 सेकंड तक हाथ धोएं। यूट्यूब पर सचिन तेंदुलकर का एक वीडियो है, हाथ कैसे धोना है, उस पर थोड़ा डेटा खर्च करके वो वीडियो देख लीजिए और बिल्कुल उसी तरह आप भी हाथ धोइए। घर में हाथ धोने के लिए पानी बचा कर रखिए, वो सबसे ज़रूरी है इस वक्त। अगर आप कहीं ऐसी जगह पर हैं जहां आप हाथ नहीं धो सकते हैं तो अपने पास एक बोतल हैंड सैनिटाइज़र रखिए। ये आपको किसी भी केमिस्ट के पास मिल जाएगा। हाँ, इस वक्त ज़रूर थोड़ा शॉर्ट चल रहा है क्योंकि लोगों ने थोक में ख़रीद लिया है, लेकिन ढूंढेंगे तो मिल जाएगा इस वक्त भी। थोड़ा महंगा ज़रूर है, लेकिन Coronavirus जितना महंगा नहीं है, ये याद रखिए। तीसरा पॉइंट, किसी भी भीड़-भाड़ जगह से बचिए। बहुत ज़रूरी ना हो तो mall, cinema hall, restaurant, gym वगैरह से कुछ हफ्तों के लिए दूरी रखिए। बर्थडे पार्टी, शादी, डिनर पार्टी, इन सबसे भी दूर रहिए। दो चार दोस्तों के साथ समय बिताना हो तो ज़रूर बिताइए, लेकिन अगर उनमें से किसी को बुखार हो तो तुरंत टाटा बाय बाय बोलकर निकल लीजिए, अपने घर जाइए और चुपचाप टीवी देखिए। हाँ, काम पर तो जाना ही होगा और मेट्रो या बस पर भी चढ़ना ही होगा, इसलिए सतर्क रहिए। पब्लिक में जितनी भी नाक या आंख में खुजली हो रही हो, अपने फेस को बिल्कुल मत छुइए। मतलब ये अपने दिमाग में घुसा लीजिए कि अपना चेहरा यानी फेस बिल्कुल नहीं छूना है। याद रखिए, अभी तक जितनी भी हमें जानकारी है इससे लग रहा है कि Coronavirus हमारे आसपास हवा में नहीं है, इसलिए ऐसा नहीं है कि हम सांस ले रहे हैं और virus हमारे अंदर चला जाए। हाँ, लेकिन जहाँ ज़्यादा भीड़ भाड़ है वहाँ आप Mask पहन सकते हैं, अपनी तसल्ली के लिए ही सही, लेकिन Mask को बार बार छूइए मत और ज़्यादा देर तक एक ही Mask मत पहनिए। आपके सांस की नमी से Mask गीला हो जाएगा और उसमें और भी कीटाणु जमा हो जाएंगे। और चौथा, शायद सबसे अहम पॉइंट ये है कि अगर आपको सर्दी ज़ुकाम है और आपको खांसी या छींक आ रही हो तो टिश्यू पेपर के अंदर छींके, और अगर टिश्यू नहीं है तो कोहनी से मुंह ढककर खांसे या छींके। घर में रहिए, ज़्यादा बहादुरी दिखाकर काम पर मत जाइए। ऑफिस हो, कहीं आप ड्राइवर हैं या गार्ड का काम करते हैं, कोई भी काम करते हैं, फ़ोन करके बता दीजिए कि आपको ज़ुकाम है, आप नहीं आएंगे।
हाँ, हो सकता है कि बहुत सारे ऐसे लोग भी इस वीडियो को देख रहे हों जिनको दिहाड़ी पर काम मिलता है और हर रोज़ काम पर जाना ही पड़ता है। ऐसे लोगों के लिए सरकार को कोई उपाय निकालना होगा, जैसे हांगकांग की सरकार ने किया है, लोगों को घर बैठे ही पैसे दे रही है वो सरकार। तो फिर से टॉप चार दोहरा देता हूं। पहला, बीमार व्यक्ति से कम से कम छः फीट दूर रहिए। दूसरा, बार-बार हाथ धोइए, किसी भी सतह को छूने के तुरंत बाद हाथ धोइए। तीसरा, भीड़ भाड़ वाले जगहों से दूर रहिए, बस मेट्रो पर सावधानी बरतिए। और चौथा, अगर आपको सर्दी जुकाम या बुखार है तो घर पर रहिए। लेकिन आपको पता कैसे चलेगा कि आपको जो ज़ुकाम है ये नॉर्मल सर्दी खांसी है या Coronavirus? पहली बात है, अगर आपका नाक बह रहा है या आपको गीली खांसी है जिससे बलगम बहुत निकल रहा है लेकिन आपको बुखार नहीं है, तो निन्यानवे प्रतिशत चांस ये है कि आपको Coronavirus नहीं है। जी हाँ, Coronavirus में देखा गया है कि निन्यानवे प्रतिशत केस में बुखार पहले आता है, फिर ड्राई कॉफ यानी सूखी खांसी आती है, चार में से सिर्फ एक को बलगम वाली खांसी होती है और छींकना सिर्फ पाँच प्रतिशत लोगों में देखा गया है, यानी कि सौ में से पाँच में। लेकिन फिर भी आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। हो सकता है कि आपको Coronavirus का टेस्ट करना पड़े। इस वक्त ये टेस्ट सिर्फ सरकारी लैब में किया जा सकता है। अगर आपको कोई भी शक हो तो इस नंबर पर फ़ोन लगाएं, आपके स्क्रीन पर है zero one one two three nine seven eight zero four six. फिर से दोहरा देता हूँ, zero one one two three nine seven eight zero four six. लेकिन बुखार होते ही घबराइए मत। अस्सी प्रतिशत लोगों को जिनको Coronavirus का इन्फेक्शन हुआ है उनको सिर्फ बुखार, सूखी खांसी और कभी-कभार न्यूमोनिया भी हो सकता है, लेकिन इनको हॉस्पिटल जाने की भी ज़रूरत नहीं होती है, घर में ही इलाज हो जाता है। Coronavirus से मौतें भी ज़्यादातर जो हुई है वो साठ साल से ज़्यादा उम्र वाले लोगों की हुई है, उनमें भी अस्सी साल से ज़्यादा जो हैं उनका सबसे ज़्यादा। जितनी मौतें हुई है उनमें से तिहत्तर प्रतिशत लोगों को कोई और भी बीमारी थी, जैसे हाई बीपी, दिल के मरीज़ हैं या फेफड़ों की बीमारी है, कैंसर इत्यादि। इसका मतलब अगर आप साठ साल से कम उम्र के हैं और आपकी कोई और पहले से बीमारी नहीं है तो Coronavirus आपके लिए ख़तरनाक नहीं होगा। हाँ, लेकिन आपके घर में जो बुज़ुर्ग हैं उनको ज़्यादा सतर्क रहना पड़ेगा और आपको भी उनकी ज़्यादा केयर करनी पड़ेगी। ये एक बीमारी है जिसके बारे में दुनिया के वैज्ञानिकों को अभी भी पूरी तरह से समझ नहीं है ये कब, कैसा, कितना बड़ा बन जाए। और अगर ये ज़्यादा फैल जाए तो फैक्ट्रियां, दुकानें, सब्जी मंडियां सब बंद करनी पड़ेंगी और फिर ऐसी आर्थिक मंदी छाएगी जिससे निकलना बहुत ही मुश्किल होगा।